सो हेलो स्टूडेंट्स, ये जो क्वेश्चन है ये क्वेश्चन नंबर फोर का फोर्थ पार्ट है, ठीक है। एक्सरसाइज 2.4 से क्वेश्चन लिया गया है। तो आइए देखते हैं क्वेश्चन क्या कहता है। Factorise three x square minus x minus four. तो यहाँ पर देखो ए सी जो है वो ए थ्री है और सी फोर है, तो ए सी का वैल्यू कितना आ जाएगा, थ्री फोर जा ट्वेल्व है ना, ट्वेल्व आ जाएगा। अब ट्वेल्व के फैक्टर क्या क्या होते हैं देखो, एक तो होता है टू सिक्स जा ट्वेल्व, एक तो होता है थ्री फोर जा ट्वेल्व, एक तो होता है ट्वेल्व वन जा ट्वेल्व। अब इन फैक्टरों से हमें कुछ ऐसा करना है कि बी की वैल्यू देखो कुछ लिखा नहीं है। हम्म, बहुत सारे स्टूडेंट बोलेंगे सर एक्स के साथ कुछ है नहीं, तो भाई साहब जिसके साथ कुछ नहीं होता है उसके साथ वन होता है, ठीक है। मतलब यहाँ पर ये वन ऐसे करके हिडन है, ठीक है, वन ऐसे करके हिडन है। क्यों है? आप देखो वन में अगर कोई भी नंबर मल्टीप्लाई करोगे तो वन एक्स जा एक्स ही आएगा, तो वन हिडन होता है। तो अभी देखो इसको जोड़ना है या घटाना है उसका आंसर वन है, बी की वैल्यू वन है तो उसका आंसर वन है। तो सिक्स प्लस टू करेंगे तो एट हो जाएगा और माइनस करेंगे तो कितना आ जाएगा, सिक्स माइनस टू फोर। तो फिर ये दोनों ही नहीं लेंगे क्योंकि वन नहीं आ रहा है। इसमें देखेंगे ट्वेल्व में वन प्लस करेंगे तो थर्टीन हो जाएगा, ट्वेल्व में वन माइनस करेंगे तो इलेवन हो जाएगा, ये भी नहीं लेंगे। थ्री में फोर को प्लस करेंगे तो सेवन हो जाएगा, नहीं लेंगे। लेकिन अगर हम फोर में थ्री माइनस करेंगे तो वन हो जाएगा, इसको ले लेंगे। Four minus three is equal to one, ये कंडीशन वन को फॉलो करता है। अब चेक करते हैं कि कंडीशन टू को फॉलो कर रहे हैं कि नहीं। कंडीशन टू यही होती है कि नंबरों को मल्टीप्लाई करें और ए सी के इक्वल आ जाए। तो फोर इंटू थ्री कितना आ रहा है, ट्वेल्व। ए सी की वैल्यू कितनी है, ट्वेल्व। दोनों ही कंडीशन को फॉलो कर रहा है। तो ये हमारी हो जाएगी बी वन और ये हमारी हो जाएगी बी टू, और इसको हम कहाँ पे रख देंगे, यहाँ पर वन के नीचे। चलो फिर शुरू करते हैं। Solution three x square minus four minus three x minus four, ठीक है। अब यहाँ पर एक चीज समझो आप, यहाँ पर साइन बाहर का माइनस है तो सारे साइन बदलेंगे, ये फोर माइनस में हो जाएगा और थ्री प्लस में हो जाएगा। Minus into plus minus four into x four x, minus into minus plus three into x three x minus four. यहाँ पे और का साइन लगता है, ठीक है। अब देखो दो ग्रुप है हमारे पास, एक ग्रुप ये है और एक ग्रुप ये है, ठीक है। यहाँ से हम कोई नंबर कॉमन ले सकते हैं क्या, थ्री फोर में से नहीं ले सकते हैं, एक्स केवल कॉमन होगा। तो जब हम एक्स कॉमन करेंगे तो थ्री एक्स माइनस फोर हो जाएगा। और यहाँ भी देखिए थ्री एक्स माइनस फोर है, कुछ कॉमन लेने की जरूरत नहीं है, यहाँ पे प्लस वन ले लीजिए। जब कुछ भी कॉमन नहीं लेना होता है तो हम प्लस वन कॉमन लेते हैं।
अब यहाँ पर देखिए three x minus four, three x minus four same same है, तो इसको भी कॉमन ले लीजिए, पूरा bracket three x minus four. तो यहाँ पर एक्स बचेगा और यहाँ पर प्लस वन बचेगा। तो ये दोनों फैक्टर होंगे हमारे इस क्वेश्चन के, ठीक है। आप इसको नोट डाउन कर लीजिए, ये आपका रफ वर्क है, आपको इसे लिखने की जरूरत नहीं है। तो ये हमारा इस क्वेश्चन का आंसर होगा स्टूडेंट्स, इसको आप राइट डाउन कर लीजिए। उम्मीद करता हूं कि इस वीडियो में आप लोगों को समझा पाया होगा। अगर आपको लगता है कि इस वीडियो से आपको कुछ हेल्प हुआ है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों को भी शेयर करें। इसी प्रकार के वीडियो लेकर मिलते रहेंगे, तब तक के लिए थैंक यू क्लास।